प्यारे और निराले साथी विकास के मामा उसको एक पत्र लिख रहे हैं आये चाने उन्होंने पत्र में उसे क्या लिखा? प्रिये विकास, ठेर सारा प्यार आशा है घर में सब कुशल मंगल होंगे पिछले पत्र में तुमने लिखा था कि घर में बंदर घुसाए थे और उन्होंने किस तरह फ्रिश खोल कर फल सबजियां खाली थी पहले तो पूरा किस्सा पढ़कर मुझे बहुत हसी आई लेकिन दूसरे ही पल में सोचने लगा कि आखिर ये बंदर ऐसा क्यूं कर रहे है जंगल और पेड़ पौधे छोड़ कर हमारे घरों में क्यूं खुस रहे है फिर लगा कि आखिर दुनिया में इन जीवों का जीना दूभर करने वाले हम ही तो है हमने उनके घर उचाने है हमने जंगलों का विनाश कर दिया है एक एक पेड़ पर न जाने कितने पशुपक्षी निर्भर थे हमने उन्हें नश्ट कर दिया तो अब तुम ही बताओ वे कहां जाएंगे इसलिए बंदर लोगों की बस्तियों में आ गए है तुम्हें शायद पता होगा कि चार अक्टूबर का दिन दुनिया भर में विश्व जीव कल्यान दिवस के रूप में मनाया जाता है ताकि हमारा ध्यान जीवों की ओर जाए लेकिन सच्चाई ये है कि हमारे इन प्यारे और निराले साथियों के साथ लगातार कुरूरता का वहवार किया जा रहा है चेहरों की गलियों में भूखी गाएं कूडा करकट पॉलिथीन के थैले और पैकेट खा रही है इतना ही नहीं प्रित्वी पर कई जीव जन्तूं की प्रजातियां लुप्थ हो रही है बलकि कई प्रजातियां तो लुप्थ भी हो चुकी है मतलब वे भी उसी तरह मर चुके हैं जैसे डोडो मर गए जानते हो विकास डोडो एक पक्षी था कबूतरों का ब्रादर लेकिन बत्तक से भी बड़ा और भारी उड़ नहीं सकता था मौरिशस और हिंद महसागर के तमाम अन्य दीपों में वे बहुत बड़ी संख्या में पाए जाते थे लेकिन सन पंधरा सो साथ में वहाँ पुर्दगाली लोग पहुंचे और उन्होंने भोले भाले डोडो को मार मार कर खाना शुरू कर दिया कितने दुख की बात है कि संसोला सुग्यासी में डोडो का नाम और निशान इस दुनिया से मिट गया आज तुम किताबों में केवल उसका चित्र ही देख सकते हो इसी तरह हमारे देश में एक बहुत ही सुन्दर प्राणी होता था चीता लेकिन मनुष्य जाती ने उसे भी नश्ट कर दिया जानते हो क्यों बस शिकार खेलने के बरबर शौक के लिए उसकी सुन्दर खाल के लिए शेर और बाग भी बुरी तरह मारे जा रहे हैं हमारे आसपास आज तमाम प्राणीों का जीवन संकट में है हमारे देश का एक सिंग वाला गेंडा भी गायब हो रहा है सिक्किम के जंगलों में रहने वाला गेंडा भी गायब हो रहा है सिक्किम के जंगलों में रहने वाले सुन्दर लाल पांडा का जीवन संकट में है हिमाले के भूरे भालू, कच्छ के जंगली कधे, गोखर, चिंकारा और चौसिंग म्रिक, रेगिस्तानी बिल्निया, गंगा की सुमूस यानी डॉल्फिन, मगरमच, हिंद महा सागर के चीमड कच्छुए, अंडमान और गुजरास सागर के तटों के हरे कच्छुए, घडिया अजगर, सभी का जीवन खत्रे में है, मन मौह लेने वाले मौर भी मारे जा रहे हैं, सफाई करने वाले गिद्ध, अब आसमान में नजर नहीं आते, कहां तक गिनाओ, ये सभी जीव, तक्रिती में संतुलन बनाए रखने में हमारी सहायता करते हैं, अगर ये संतुलन एक बार भी बिगड़ा, तो इससे अनेक समस्याएं पैदा हो जाएंगे, मासा हारियों की तबाही से, शाका हारियों की संख्या में वृद्धी हो जाएगी, जिसका प्रभाव पेड़ पौधों पर पड़ेगा, और तुम तो जानते ही हो, कि वन या पेड़ पौधे मनिशे क के लिए कितने आवश्यक है, आज वन ने जीवों के संदक्षण के लिए कई अभ्यारणे बनाए गए हैं, भारत पहला देश है, जहां वन ने जीव संदक्षण अधिनियम बना, WWF जैसी संस्थाएं वन ने जीवों के संदक्षण के लिए कारे रत हैं, इसके बावजूद प्रतियक देश के नागरे का भी ये करतव्य होना चाहिए, कि वो परियावरण संदक्षण तथा वन ने जीवों के संदक्षण में पून भागिदारी दे, ताकि हमारी भावी पीड़ी भी स्वस्थ और सुन्दर परियावरण का लाब एवं आनंद उठा सके, अगले महिने कार्याले के काम से मुझे दिल्ली आना है, तब इस विशय पर धेर सारी बाते करेंगे, अपनी माता जी को मेरा प्रणाम कहना, और नीतु को धेर सारा प्यार, तुम्हारे आ अलुक मामा